Hello everyone, I am Ayesha from National Academy of Fire and Safety. आज हम बात करेंगे Fire Extinguisher के बारे में, यानी कि अग्निशामक यंत्र के बारे में। ये कितने टाइप के होते हैं, इनमें कौन-कौन सा मटेरियल यूज़ किया जाता है, इसे कैसे ऑपरेट किया जाता है और कौन सा extinguisher किस फायर पे यूज़ किया जाता है, इस सब के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। तो बेसिकली Fire Extinguisher जो है वो एक स्मॉल डिवाइस है, यानी कि एक यंत्र है जिसे हम आग पर काबू पाने के लिए, तुरंत काबू पाने के लिए यूज़ किया जाता है। ठीक है, जैसे कि आग लगना अगर शुरू होती है और अगर हम उस पर extinguisher अप्लाई कर देते हैं तो आग पर काबू पाना आसान होता है। पर आप अगर आग बढ़ जाती है, आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती है, तो उस पर काबू पाना मुश्किल हो जाता है। आपने देखा भी होगा, अगर आग लगना शुरू होती है उसे बुझा दिया जाए तो तो आसान है, पर एक बार वो बढ़ गई यानी कि फायर अगर अग्रेसिव हो गई तो उस पर काबू पाना मुश्किल है। Fire Extinguisher इसीलिए पहले यूज़ करते हैं क्योंकि ये ईजीली एक से दूसरी जगह ले जा सकते हैं, क्योंकि ये पोर्टेबल होते हैं, सिलेंड्रिकल शेप के ये रहते हैं और इनके अंदर ही internal pressure store type extinguisher ये रहते हैं। ठीक है, तो इजीली हम इसे यूज़ कर सकते हैं। तो Fire Extinguisher इसीलिए हम सबसे पहले फायर जब लगती है इसीलिए यूज़ इसे पहले किया जाता है। तो आज मैं आपको चार टाइप के extinguisher के बारे में बताने वाली हूँ, जो कि है water type extinguisher, CO2 यानी कि carbon dioxide type extinguisher, DCP यानी कि dry chemical powder type extinguisher और मैकेनिकल Foam टाइप extinguisher. ये चार extinguisher के बारे में आज हम बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे वाटर टाइप extinguisher के बारे में। तो यहाँ से आप देख रहे हैं सिलेंड्रिकल शेप का है, इसमें एक प्रेशर गॉज लगी रहती है ऊपर, जो कि इंडिकेट करती है ये extinguisher जो है वो यूजेबल है या नहीं। देखिए, अगर प्रेशर गॉज जो है वो उस पर जो कांटा है अगर वो रेड साइड होता है तो ये यूजेबल नहीं है, और अगर ग्रीन साइड रहता है तो ये यूजेबल है। ठीक है, रेड साइड अगर इसका कांटा तो इसका मतलब ये है कि जो प्रेशर है वो अब इसके अंदर नहीं है, और ग्रीन है तो ये प्रेशर स्टोर्ड है, इसे हम यूज़ कर सकते हैं। देखिए, बेसिकली ये एक सिलेंडर का पूरा अंदर का इसका डायग्राम इसको आपको शो हो रहा है। सिलेंड्रिकल शेप का ये रहता है, इसके अंदर एक गैस कार्ट्रिज लगी रहती है जो कि जिसके अंदर CO2 भरा रहता है, Carbon Dioxide. ये जो ऑपरेटिंग लीवर कम हैंडल है, इसे जब हम प्रेस करते हैं तो क्या होता है, कार्ट्रिज जो है इसमें होल हो जाता है और जो CO2 है वो वाटर के साथ मिक्स हो जाती है, तो वाटर जो वो प्रेशराइज्ड हो जाता है। फिर ये discharge हॉज के थ्रू, नोजल के थ्रू ये वाटर जो है discharge हो जाता है। जो Fire Extinguisher है वाटर टाइप, इसे हम सॉलिड फायर पे यूज़ करते हैं सिर्फ, जैसे कि वुड, पेपर और क्लॉथ्स, इस टाइप की जो भी ठोस पदार्थ वाली आग रहती है उस पर हम यूज़ करते हैं, यानी कि ए टाइप फायर पे। नेक्स्ट हम बात करेंगे CO2 के बारे में, यानी कि Carbon Dioxide के बारे में। सेम वही है, सिलेंड्रिकल शेप है, पूरा extinguisher जो रिफिल रहता है CO2 liquid से रिफिल रहता है। प्रेशर को जिसमें भी लगी रहती है सेम वही इंडिकेशन देता है, ग्रीन है तो यूजेबल है, रेड है तो यूजेबल नहीं है।
ठीक है, ये discharge हॉज है इसका, पर इसका स्प्रे नोजल थोड़ा डिफरेंट है क्योंकि सी ओ टू अगर हमारी किसी भी बॉडी पार्ट पर गिर जाता है तो उस बॉडी पार्ट को वो सुन्न कर देता है, क्यों अगर हम उस बॉडी पार्ट को मूव भी करें तो भी हम उसे फील नहीं कर सकते, इस वजह से इसमें इस टाइप का नोज़ल यूज़ किया जाता है। बाकी सारी कुछ चीज़ें सेम है। तो ये जो सी ओ टू है वो यूज़ किया जाता है flammable लिक्विड्स यानी कि तरल पदार्थ, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन, इन सब पे और इलेक्ट्रिकल फायर पे इसे यूज़ किया जाता है। अब ये नेक्स्ट है foam type extinguisher, mechanical foam, सब कुछ इसमें सेम रहता है, इसके ऊपर भी एक प्रेशर गॉज लगी रहती है, बस ये डिफरेंट है थोड़ा, इसमें इस ये वाटर से पूरा रिफिल रहता है और इसमें एक पीवीसी बैग लगा रहता है जिसमें कि सोप प्लस कंसनट्रेटेड वाटर का एक मिक्सचर रहता है। वो मिक्सचर जब पानी के साथ मिक्स हो जाता है तो झाग बना लेता है। वो झाग जो है जब इस जो discharge नोजल, नोज़ल है उसके थ्रू discharge होता है तो क्या होता है, फायर पे अपना एक परत बना लेता है। ठीक है, परत बनाने से क्या होता है, जो एटमॉस्फेयर में, एटमॉस्फेयर में अपना oxygen जो प्रेजेंट है वो फायर तक नहीं पहुंच पाता है और आग जो है वो ख़त्म हो जाती है। तो इसको हम किस टाइप के, ये जो फॉर्म टाइप extinguisher है इसे हम यूज़ करते हैं सॉलिड फायर पे यानी कि ठोस पदार्थ वाली आग पर, और flammable लिक्विड्स यानी कि तरल पदार्थ पर इसे यूज़ किया जाता है। ठीक है, यानी कि ए टाइप फायर पे इसे यूज़ किया जाता है और बी टाइप फायर पे इसे यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे डीसीपी की यानी कि Dry Chemical पाउडर की। सब कुछ सेम है, देखिए इसमें गॉज आपको दिख रही होगी, रेड है एक तरफ और एक तरफ ग्रीन है, तो ये ग्रीन जो है कांटा का ग्रीन पे होता है तो यूजेबल है। अब इसमें क्या लगा हुआ है, गैस कार्ट्रिज इसमें भी लगी हुई है, सेम वही सी ओ टू इसमें रहता है और Dry Chemical पाउडर जो है वो मोनोमियम फॉस्फेट इसके अंदर रहता है। काट जब हम इसको ऊपर से ये हैंडल जो है इसका लीवर प्रेस करते हैं तो कार्ट्रिज के अंदर होल हो जाता है, सी ओ टू पूरे पाउडर के साथ मिक्स हो जाती है और फिर discharge होस के, होस के साथ प्रेशराइज्ड होके ये जो इसके अंदर पाउडर है वो discharge हो जाता है। Dry Chemical पाउडर जो है वो extinguisher हम सॉलिड टाइप फायर पे यूज़ कर सकते हैं यानी कि ए टाइप ठोस पदार्थ पे यूज़ कर सकते हैं, यानी कि ए टाइप फायर पे से हम यूज़ कर सकते हैं। और इसे flammable लिक्विड्स यानी कि तरल पदार्थ पे भी यूज़ कर सकते हैं, बी टाइप फायर पे, यूज़ ऑफ गैस फायर यानी कि हम सी टाइप फायर पे भी इसे यूज़ कर सकते हैं और इसे बिजली की आग पर भी यूज़ किया जा सकता है। ठीक है, ठीक है, तो यहाँ से सारे चार extinguisher के बारे में हमने जान लिया कि कौन-कौन से extinguisher किस टाइप की फायर पे यूज़ किए जाते हैं। अब एक चीज़ और जानना ज़रूरी है कि fire extinguisher को ऑपरेट कैसे किया जाता है, कैसे उसे ऑपरेट किया जाता है, इसका क्या मेथड है, तो वो मैं आपको बताऊंगी। तो ये है इसका method, how to use a fire extinguisher. Fire extinguisher को कैसे यूज़ कर सकते हैं, इसका एक फार्मूला है, वो है PASS, P A double S, PASS. P for है पुल, पुल का मतलब है the pin in the handle. हमें क्या खींचना है, हैंडल पर एक पिन लगा रहता है उसे खींचना है।
एम मतलब फायर जहाँ लगी है उस डायरेक्शन में उस extinguisher को ले जाना, मतलब aim the nozzle at the base of the fire, जहाँ से आग लगना शुरू हुई है उस बेस पर उसे बिल्कुल सही डायरेक्शन में रखना। स्क्वीज़ मतलब जो लीवर है उसे प्रेस करना, लीवर को स्लोली स्लोली प्रेस करना। स्वाइप, स्वाइप यानी कि उसे इस तरीके से सब तरफ घुमा देना साइड टू साइड कि जो फायर है वो पूरी extinguish हो जाए। ठीक है, तो ये उसका फॉर्मूला है पास, फायर को extinguish करने का और Fire Extinguisher को ऑपरेट करने का। देखिए मार्केट में ये एबीसी टाइप का extinguisher रहता है। ठीक है, ये देखिए आपको दिख रहा होगा सिलेंड्रिकल शेप का है, इसमें प्रेशर गेज लगी हुई है जहाँ से हम चेक कर सकते हैं कि ये यूजेबल है या नहीं, और इस पर पूरा लिखा हुआ है कि किस टाइप की फायर पे इसे यूज़ कर सकते हैं। Multipurpose extinguisher भी अवेलेबल है और जो extinguisher है वो वन के जी से लेके नाइन के जी तक के मिलते हैं और इन्हें हम अपनी वही इंडोर फायर्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, आउटडोर फायर्स के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ से आपको और क्लियर हो जाएगा कि कौन सा extinguisher किस फायर पे यूज़ करते हैं किस पे नहीं। देखिए ड्राई पाउडर सबसे पहले तो ए बी सी यानी कि ठोस पदार्थ वाली आग, सॉलिड टाइप, बी यानी कि flammable लिक्विड टाइप और गैस टाइप और इलेक्ट्रिकल टाइप फायर पे से यूज़ कर सकते हैं। फॉर्म स्प्रे किस पे यूज़ कर सकते हैं? ए बी पे यूज़ कर सकते हैं, यानी कि सॉलिड टाइप पे यूज़ कर सकते हैं और लिक्विड टाइप फायर पे यूज़ कर सकते हैं। इसे हम इलेक्ट्रिकल फायर पे यूज़ नहीं कर सकते और मेटल फायर पे भी यूज़ नहीं कर सकते। वाटर जो है वो सिर्फ सॉलिड टाइप पे ही यूज़ किया जाता है, इसे इलेक्ट्रिकल फायर पे तो बिल्कुल भी यूज़ नहीं कर सकते, flammable लिक्विड्स पर भी यूज़ नहीं कर सकते और मेटल फायर पे भी यूज़ नहीं कर सकते। सी ओ टू जो है वो हम सिर्फ flammable लिक्विड्स और इलेक्ट्रिकल फायर पे यूज़ कर सकते हैं, इसे सॉलिड टाइप फायर पे यूज़ नहीं करते। और बाकी सब आपको इसके अंदर पता चल गया है कि कौन सा extinguisher किस टाइप की फायर पे यूज़ किया जाता है। ठीक है, अब इसका मेंटेनेंस में ये रहता है कि हमें इसे रेगुलरली मेंटेन करके रखना होता है, विद इन वन वीक इसे चेक करना होता है, इसका प्रेशर चेक करना होता है। और एक इसकी सबसे बड़ा डीमेरिट ये है कि कोई भी एक extinguisher अगर आपने एक बार यूज़ कर लिया तो उसे पूरा खाली करना होता है, ऐसा नहीं है आपने एक बार चलाया और उसे रख दिया वापस, ऐसा नहीं होता है। और कोई भी extinguisher हम बारह साल तक अपने पास स्टोर करके रख सकते हैं, मतलब कि उसका बॉडी मेंटेनेंस करते हैं अगर तो बारह साल तक एक extinguisher चल सकता है। और प्रेशर जो है वो चेक करते रहना होता है, कभी-कभी प्रेशर रिलीज़ हो जाता है तो extinguisher किसी काम का नहीं रह पाता है। ठीक है, तो ये सारी बात हुई Fire Extinguisher के बारे में, कौन से एक्सटिंग कितने टाइप के extinguisher होते हैं ये मैंने आपको बता दिया। Multipurpose भी ये रहते हैं और कौन सा extinguisher किस टाइप पे, किस टाइप की फायर पे यूज़ किया जाता है। Okay, so thank you.